Hello friends, welcome to SF Education. Today in this video we are going to discuss 17th of August current affairs. Okay, तो आज की वीडियो में हम करंट अफेयर टू MCQs की सीरीज़ में 17 अगस्त के कंप्लीट करंट अफेयर को डिस्कस करेंगे। तो अगर आप वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको इसके रिगार्डिंग जो भी इन्फॉर्मेशन इन्फॉर्मेटिव वीडियो हम इसमें अपलोड करते हैं वो आपको आसानी से मिल सके और आप अच्छे तरीके से अपडेटेड रहें। चलिए आज की थोड़ी सी मार्किंग स्कीम के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। मार्किंग स्कीम जो है यहाँ पे आपको एटलीस्ट सिक्स क्वेश्चन यहाँ पे करेक्ट करना है, ठीक है। जब आप सिक्स क्वेश्चन करेक्ट करेंगे यहाँ पे तो आपको एक अंदर से एक मोटिवेशन फील होगा कि यस, जब आप टेन आउट ऑफ सिक्स के फेस में किसी भी ही मॉक टेस्ट में फॉल करते हैं तो वहाँ पे आपकी प्रोबेबिलिटी काफ़ी बढ़ जाती है उस एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए, ठीक है। तो ट्राई करिएगा कि छः छः क्वेश्चन एटलीस्ट उसको अच्छे तरीके से सॉल्व करिए, और अगर ऐसा नहीं भी होता है तो फिर वीडियो को वापस से देख लीजिएगा और इसका एक्सप्लेनेशन समझ लीजिएगा, ठीक है, और एक बार फिर से मॉक लगा लीजिएगा। चलिए आज के फर्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, what is the utility of the recently launch Srijan portal. तो अभी जो रिसेंटली सृजन पोर्टल को लॉन्च किया गया है इसकी यूटिलिटी क्या है, मतलब इसका उपयोग किस चीज़ के लिए इसको लॉन्च किया गया है। ऑप्शन है NITI Aayog aim app innovation challenge, कि नीति आयोग का ये जो मतलब नीति आयोग के द्वारा इसको इसका जो इसको लॉन्च किया गया है जिसका एम है इनोवेटिव चैलेंज। सेकंड है partner the private sector in indigenization efforts of defence sector, की पार्टनर का मतलब पार्टनरशिप करना किसके साथ, प्राइवेट सेक्टर के साथ, ताकि इंडियनाइजेशन जो आपका इंडिजनाइजेशन है उस एफर्ट्स को और ज़्यादा बढ़ाया जा सके डिफेंस सेक्टर के लिए। थर्ड है industry academia collaboration for Atmanirbhar Bharat, जो इंडस्ट्री अकेडमिया उसने कोलैबोरेशन किया है आत्मनिर्भर भारत के लिए। फोर्थ है e commerce platform for indigenous textile sector, और फोर्थ है आपका ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है किसके लिए, इंडिजीनियस टेक्सटाइल सेक्टर के लिए। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, वीडियो को पॉज करिए, आंसर दीजिए, फिर इसके बारे में डिस्कस करते हैं। चलिए देख लेते हैं राइट आंसर क्या है। यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है ये आपका, एक सेकेंड ना, ओके, यहाँ जो आपका राइट आंसर है आपका ऑप्शन बी है, ठीक है। Option B that the mean जो ये सृजन पोर्टल इसको लॉन्च किया गया है डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह के द्वारा, जो इसमें इनिशिएटिव लिया गया है ताकि हम पार्टनरशिप बढ़ा सकें प्राइवेट सेक्टर के साथ, ताकि इंडिजनाइजेशन के ऊपर फोकस किया जा सके और आत्मनिर्भर अपने सेक्टर डिफेंस सेक्टर को बनाया जा सके, और जो हमारी डिपेंडेंसी है जो बाहर की फॉरेन कंट्रीज़ के ऊपर उसको हम क्या कर सकें और थोड़ा सा रिड्यूस कर सकें। तो इसलिए ये सृजन पोर्टल को लॉन्च किया गया है ताकि डिफेंस सेक्टर में अपने ग्रोथ और ज़्यादा बढ़ाई जा सके, ठीक है। तो इसको जो लॉन्च किया है इसको डिफेंस मिनिस्टर ने लॉन्च किया है सृजन पोर्टल को, और जो one stop shop online portal है जो कि प्रोवाइड कराएगी access to the vendors to take up items for indigenization, ठीक है। जो क्या करेगा, इंडिजनाइजेशन के लिए जो वेंडर्स हैं उनको क्या कराया देगा, आइटम्स प्रोवाइड कराएगा, जिसका मेन ऑब्जेक्टिव यही है इस पोर्टल का कि पार्टनर करना प्राइवेट सेक्टर के साथ और indigenization efforts of defence public sector undertaking जो डी पी एस यूज़ हैं उनके ऊपर फोकस करना, और O F B and the arm forces. तो ये सारे जो पी एस यूज़ हैं इन सभी पे फोकस करके क्या करना है, इंडिजनाइजेशन के ऊपर और ज़्यादा वर्क करना है, ठीक है। और ये पोर्टल आपको non transactional online market place platform provide कराएगा, ठीक है। तो ये पूरा ऑनलाइन रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Next question is which of the following states have the six have the autonomous district as defined under the six schedule. तो इनमें से कौन से वो स्टेट्स हैं जिनको सिक्स शेड्यूल के अंदर रखा गया है? याद रखना सिक्स और फिफ्थ शेड्यूल में कुछ स्टेट्स को अलग अलग डिस्टिंग्विश करके रखा गया है जिनकी अलग इंपॉर्टेंस है, ठीक है। और ये सारे कौन से नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं। आपको बताना कि इनमें से कौन से हैं स्टेट जिसको सिक्स शेड्यूल में रखा गया है। ऑप्शन है असम, मणिपुर, नागालैंड एंड त्रिपुरा, ठीक है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन दिए गए हैं ये आपके वन एंड टू है, two and three, one and four and three and four. Video को पॉज करिए ना आंसर दीजिए, फिर इसके बारे में डिस्कस करते हैं। चलिए ठीक है, देख लेते हैं यहाँ पे राइट आंसर क्या है। यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है आपका ऑप्शन सी है। ऑप्शन सी जो यहाँ पे दिया गया है कि असम और जो आपका त्रिपुरा है, ये दो जो स्टेट हैं, ठीक है, इन दोनों स्टेट्स को सिक्स शेड्यूल के अंदर रखा गया है ताकि इनके ऊपर ये जो ट्राइबल कम्युनिटीज़ है इनको, इनकी जो ट्राइबल कम्युनिटीज़ के ऊपर फोकस दिया जा सके, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ये आ जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है। कुछ और चीज़ें इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। सिक्स शेड्यूल के अंदर जो टेन ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स हैं जिनके अंदर फोर नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स को असम, मेघालय, मिजोरम एंड त्रिपुरा, ठीक है, याद रखना है असम, मेघालय, मिजोरम एंड त्रिपुरा। आप इसको ए एम टी एम के नाम से याद कर सकते हैं, ठीक है, कि असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, इस तरीके से कोई भी आप एक एक्रोनिम बना लीजिए और उसके अकॉर्डिंग आप इसको याद कर सकते हैं, ये आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा, ठीक है। तो इनकी जो सेफ गार्ड करना इनके यहाँ की जो ट्राइबल पॉपुलेशन को है through the formation of autonomous district council, तो ये इसका एम है ताकि ये प्रोवाइड कर सके सेफ गार्ड, ठीक है। तो ये याद रखना है। और ये जो ए डी सी एस हैं ये बॉडीज़ है रिप्रेजेंटिंग की जाती है इनको डिस्ट्रिक्ट के द्वारा, जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर has given a varying degrees of autonomy within the state legislature, कि जिनको कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ही काफ़ी अलग अलग ऑटोनॉमी प्रोवाइड कर दी, करा दी चुकी है किसके द्वारा, स्टेट लेजिस्लेचर के द्वारा। तो ये कंप्लीट इसके बारे में डिस्कशन था। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Next question is consider the following statements regarding the sickle cell disease. तो सिकल सेल डिसीज़ के कारण काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो, प्रॉब्लम अभी डिसीज़ के कारण निकल रही हैं, तो इसीलिए स्टेटमेंट्स के द्वारा इस क्वेश्चन को कवर कर रहा हूँ मैं। तो आपको बताना कि कौन सी स्टेटमेंट इसके हिसाब से करेक्ट है। फर्स्ट है these are genetically inherited red blood cell disorder, कि क्या ये जेनेटिकली इनहेरिटेड होती हैं रेड ब्लड सेल के साथ, जो मतलब एक डिसऑर्डर का वर्क करती हैं।
सेकंड है the sickle cells die early which causes a constant shortage of red blood cells. और जो सिकल सेल्स होती हैं ये जल्दी क्या हो जाती हैं, मर जाती हैं, और जिसके कारण जो कांस्टेंट शॉर्टेज रहती है रेड ब्लड सेल का वो बना रहता है। ये इसका कारण है कि जो हमारे बॉडी के अंदर जो ब्लड सेल्स होती हैं ना, रेड ब्लड सेल, उनकी शॉर्टेज हो जाती है। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? ऑप्शन है only one, only two, both one and two and either one not two. Video को पॉज करिए, फिर हम डिस्कस करते हैं। चलिए देख लेते हैं यहाँ पर राइट आंसर क्या है। इसका जो यहाँ पे राइट आंसर है आपका ऑप्शन सी है, ठीक है, ऑप्शन सी राइट आंसर। इसका मतलब क्या है कि ये जो जेनेटिकली डिसऑर्डर होती है, ठीक है, ये काफ़ी प्रॉब्लम, मतलब एक प्रॉब्लमेटिक एक डिसीज़ है जो आपकी रेड ब्लड के साथ, रेड ब्लड जो सेल होती है ना, उसी के साथ जुड़ी हुई होती है, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट इसलिए आपकी यहाँ पे करेक्ट हो जाती है, आपको याद रखना है। सेकंड स्टेटमेंट जो दिया हुआ है कि जो द सिकल सेल्स हैं ये डाई हो जाती हैं अर्ली, जिसके कारण क्या हो जाती है कि जो रेड ब्लड सेल्स की हो ना वो कमी हो जाती है हमारे ब्लड के अंदर, ठीक है, जो क्या करती है हमारी इम्यूनिटी को और ज़्यादा प्रॉब्लम में डाल देती हैं। तो जो सेकंड स्टेटमेंट है ये भी आपकी यहाँ पे करेक्ट हो जाती है, जिसके हिसाब से राइट आंसर हो जाएगा ये आपका ऑप्शन सी हो जाता है, ठीक है। तो ये याद रखना, ये इंपॉर्टेंट था। अब थोड़ा सा आप देख लीजिए कि ये किस तरीके से दिखती हैं। देखिए ये जो रेड ब्लड सेल्स है ना, यहाँ पे डायग्राम आपको समझ में आएगा। देखिए ये रेड ब्लड सेल्स हैं, एक सेकंड यहाँ पे समझ में नहीं आ रहा होगा। ये देखिए ये जो दिख रहा है ना, ये आपकी रेड ब्लड सेल्स हैं ये। लेकिन जब इसमें सिकल सेल्स, सिकल सेल्स क्या हो जाती हैं, जब इसमें मिक्सअप हो जाती हैं तो ये कुछ इस तरीके की आपको दिख रहा होगा ना, जहाँ पे मैं सर्कल मार्क्स कर रहा हूँ, तो ये इस तरीके की हो जाती है, जिसके कारण क्या हो जाती है, प्रॉब्लम हो जाती है। और ये जो आपकी रेड ब्लड सेल्स होती हैं और इनके कन्वर्ट हो जाने के कारण, सिकल सेल्स के कारण क्या हो जाता है, हमारा जो रेड ब्लड सेल्स होती है इनकी बहुत ज़्यादा स्कारसिटी हो जाती है हमारे ब्लड के अंदर, ठीक है। तो प्रॉब्लम होने लगती है और इम्यूनिटी धीरे धीरे ख़त्म होने लगती है, इसलिए ये न्यूज़ में था, तो आपको ये याद रखना सिकल, जो आपकी सिकल ब्लड सेल्स है किस तरीके से दिखती हैं, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is or are key components of the national health stack proposed by NITI Aayog. तो अभी जो नीति आयोग के द्वारा नेशनल हेल्थ स्टेक को प्रपोज किया गया, इसके कौन कौन से कंपोनेंट्स हैं? फर्स्ट है नेशनल हेल्थ इलेक्ट्रॉनिक रजिस्टर्स, कि इसके अंदर जो नेशनल हेल्थ इलेक्ट्रॉनिक रजिस्ट्रीज की जाती हैं। सेकंड है federal personal health records framework, कि क्या इसमें जो federal personal health record framework है ये इसके साथ इसका की कंपोनेंट्स है या नहीं है। एंड थर्ड है a new Indian medical association, कि एक नई इंडियन मेडिकल एसोसिएशन बनाई गई है इसके कंपोनेंट्स के लिए। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? ऑप्शन है one and two, two and three, one and four and three and four. चलिए वीडियो को पॉज करिए, आंसर दीजिए, फिर डिस्कस करते हैं।
देखो सबसे पहले एलिमिनेशन मेथड को स्टार्ट करिए। फोर तो यहाँ पे ऑप्शन में ही नहीं है ना, तो फोर क्या हो गया आपका, आ, आ, मतलब डायरेक्टली एलिमिनेट हो गया। तो अब ऑप्शन जो बचा वो बचा आपका ए और बी, ठीक है। ए और बी बचने के कारण क्या हो जाता है कि यहाँ पे आपको फ़ायदा ये मिल जाता है कि आपका फिफ्टी परसेंट अब काम यहाँ पे बचा हुआ है, ठीक है। फिफ्टी परसेंट काम बचा है तो आप अच्छे तरीके से इसको एलिमिनेट कर पाएंगे। तो जो यहाँ पे दिया गया है कि जो नेशनल हेल्थ इलेक्ट्रॉनिक रजिस्ट्रीज़ हैं ये क्या इसका की कंपोनेंट है, तो बिल्कुल फर्स्ट स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है। सेकंड है ये क्या एक federal personal health record framework इसके अंदर है इसके की कंपोनेंट में, तो ये भी बिल्कुल सही, ये भी है। बट कोई इसी तरीके का a new Indian medical association नहीं बनाया गया है जो इसका की कंपोनेंट है, तो थर्ड स्टेटमेंट आपकी रॉन्ग हो जाती है, तो ये आपको याद रखना है। और थर्ड स्टेटमेंट रॉन्ग होने के कारण क्या हो जाता है, अगर आप थर्ड को यहाँ से एलिमिनेट कर दो तो देखो यहाँ से अगर थर्ड को एलिमिनेट करते हो तो ये तो ये चला गया, अब बचा ही क्या आपका, सीधा सीधा वन एंड टू बचा, तो पूरा आंसर अच्छे तरीके से सॉल्व हो जाता है और आंसर यहाँ पे ए हो जाएगा। मतलब जो आपका फर्स्ट है और सेकंड है ये राइट हो जाते हैं, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया। कुछ और भी इसके इंपॉर्टेंट की कंपोनेंट देख लेते हैं, तो इसके अंदर फाइव कंपोनेंट को बताया गया है, ठीक है, जिसमें से पहला कंपोनेंट है national health electronic registries, second है a coverage and claims platform, third है a federal personal health record framework and fourth है a national health analytic platform and fifth है अदर हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, ठीक है। तो इसके रिगार्डिंग मैंने कल भी एक क्वेश्चन यहाँ पे बताया था जिसमें नेशनल हेल्थ ब्लूप्रिंट को डिस्कस किया था, जो इसी जो ये हमारा नेशनल हेल्थ स्टेक है जिसको नीति आयोग ने प्रपोज किया है, इसी के लिए कमेटी वो तैयार कर रहे हैं। और इस कमेटी को तैयार करने वाले कौन है ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में नीचे बताएंगे, ठीक है। मैंने कल ही डिस्कस किया तो आपको याद होना चाहिए। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है consider the following statements regarding the Atal A I step up module. तो ए टी एल जो है, A T L A I step up module है, इसके हिसाब से दो स्टेटमेंट दी हैं, कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है ये आपको बताना है। फर्स्ट है it provide a comprehensive setup of learn it yourself advance modules to involve young student across the country, कि ये प्रोवाइड कराता है कॉम्प्रिहेंसिव सेट, सेट ताकि जो लर्न कर सकें, लर्न it your self, ठीक है, आप अपने आप को अच्छे तरीके से समझ सकें, अपने एडवांसमेंट को और ज़्यादा बढ़ा सकें, जिसके कारण जो इन्वॉल्वमेंट है यंग स्टूडेंट की अक्रॉस द कंट्री अच्छे तरीके से हो सके, ठीक है। सेकंड है it has been launch by the NITI Aayog in collaboration with NASSCOM. तो नीति आयोग ने नैसकॉम के साथ कोलैबोरेशन करके इस, इस ए टी आई जो आपका A T L A I step up module है इसको लॉन्च किया है। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? ऑप्शन है only one, only two, both one and two and either one और टू। वीडियो को पॉज करिए एंड बताइए, फिर हम इसके बारे में डिस्कस करते हैं। चलो देख लेते हैं राइट आंसर क्या है। इसका जो राइट आंसर है ये आपका यहाँ पे ऑप्शन सी है, ठीक है। मतलब दोनों की दोनों स्टेटमेंट आपकी करेक्ट हो जाती है कि ये प्रोवाइड कराता है कॉम्प्रिहेंसिव सेटअप ऑफ लर्निंग, ताकि जो योर्स अपने आप को आप अच्छे तरीके से एनालाइज कर सकें, और एक एडवांस मॉड्यूल जो इन्वॉल्व करेगा किसको, यंग स्टूडेंट को अक्रॉस द कंट्री, पूरी कंट्री में यंग स्टूडेंट्स के लिए ये अच्छा खासा एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराया जाएगा, जिसको नीति आयोग ने नैसकॉम के साथ कोलैबोरेशन करके लॉन्च किया है। तो ये इसके लिए दोनों स्टेटमेंट करेक्ट होने के कारण जो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी हो जाता है, ठीक है।
तो याद रखना है, इंपॉर्टेंट थिंग यही है इसमें कि ये किससे रिलेटेड है, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड है, तो पूछ सकते हैं किससे रिलेटेड है एंड किस किस ने यहाँ पे वर्क किया है, तो नीति आयोग ने किसके साथ, नैसकॉम के साथ मिलके वर्क किया, ठीक है। नैसकॉम की आप फुल फॉर्म मुझे नीचे कमेंट में बताएंगे, ठीक है। काफ़ी बार हमने डिस्कस कर चुके हैं, तो आपको नीचे कमेंट में मुझे बताना है, ठीक है। और आंसर ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। देखो आप आंसर देते हो तो उससे मेरा मोटिवे-, मोटिवेशन और ज़्यादा बढ़ता है, ताकि मैं और अच्छे अच्छे आपको क्वेश्चन और इसका एक्सप्लेनेशन दे सकूं जो आपको एग्जाम में बहुत अच्छे तरीके से हेल्प कर सके, ठीक है। तो अपना फीडबैक जरूर दिया करिए, चाहे आप वीडियो को अच्छे तरीके से लाइक करिए, आपको वीडियो अच्छी नहीं लगती तो वीडियो को डिसलाइक करिए, बट फीडबैक जरूर दीजिए और कॉमेंट में मुझे ज़रूर बताइए, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, consider the following statement regarding the ice stupas in in recent news recently. तो अभी जो आइस स्तूपाज हैं ये रिसेंटली न्यूज़ में थे, तो बताना है कि ये इसके हिसाब से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट है, it is a glacier grafting technique that create artificial glacier, कि ये ग्लेशियर ग्राफ्टिंग टेक्निक है जो मतलब जिसके तहत हम क्या करते हैं, आर्टिफिशियल ग्लेशियर को क्रिएट करते हैं। सेकंड है, these are use for preserving winter water to offset the scarcity in summer. और इसके ज़रिए हम मतलब इस टेक्निक के ज़रिए क्या करते हैं, प्रिजर्व करते हैं विंटर वाटर को, ताकि जो ऑफसेट है और ऑफसेट की जो स्कारसिटी है ये समर में ना हो सके, ठीक है। तो समर के अंदर जो जब हमारे समर, समर टाइम चलता है तो उस समय जब इसमें वाटर की स्कारसिटी हो जाती है तो उस समय ये ग्लेशियर हेल्पफुल हो सके, इसलिए हमने इसको प्रिजर्विंग स्टार्ट की है। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? ऑप्शन है only one, only two, both one and two and either one not two. Video को पॉज करिए एंड बताइए, फिर डिस्कस करते हैं इसके बारे में। चलिए देख लेते हैं राइट आंसर क्या है। इसका जो राइट आंसर है उसके पहले आप स्टेटमेंट को समझ लीजिए। फर्स्ट स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है कि ये ग्लेशियर ग्राफ्टिंग होती है, ग्राफ मतलब इसका जो ग्लेशियर ग्राफ्टिंग टेक्निक होती है उसका यूज़ करके क्रिएट किए जाते हैं ये इन ग्लेशियर को, इनको आर्टिफिशियल ग्लेशियर कहा जाता है। एंड सेकंड है कि इनका जो यूज़ किया जाता है ये प्रिजर्विंग करने के लिए वाटर को यूज़ किया जाता है, ताकि विंटर वाटर को प्रिजर्व करने के लिए, ताकि जो ताकि जो स्कारसिटी है समर में, ठीक है, उसको हम फिलफुल कर सकें, ठीक है। तो इसलिए दोनों स्टेटमेंट आपकी करेक्ट हो जाती है, इसलिए आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है। इसका डायग्राम भी हम देख लेंगे किस तरीके से देखते हैं। थोड़ा सा इसके थोड़ा इंपॉर्टेंट थिंग समझ लीजिए, क्योंकि एग्जाम में पूछ सकते हैं इसके शेप के बारे में। तो इसका जो शेप होता है आपका कोनिकल शेप होता है, ठीक है, आइस हीप्स की तरह दिखाई देता है। इसका जो स्तूपा ये स्टोर करता है रिजर्व ऑफ वाटर को, ताकि हमको जो समर के अंदर जो वाटर की स्कारसिटी दिखती है ड्रिंकिंग वाटर की, वो अच्छे तरीके से पूरी हो सके, ठीक है। और आइस स्तूपा है, इसको इन्वेंटेड किया था इंजीनियर, इनोवेटर और जो एजुकेटर रिफॉर्मिस्ट है सोनम वांगचू। I hope आप सभी ने थ्री इडियट मूवी को देखा होगा, ठीक है। वहाँ पे इनका काफ़ी अच्छे से डिस्क्रिप्शन में इन्होंने बताया कि सोनम वांगचू ने किस तरीके से इन जो आर्टिफिशियल ग्लेशियर का यूज़ करके जो फुलफिल की थी वाटर की स्कारसिटी, ठीक है, समर में। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। जिनको जो फाउंडर डायरेक्टर हैं किसके, NGO student educational and the cultural movement of Ladakh, ठीक है, लद्दाख से रिलेटेड करते हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट हो गया। चलिए थोड़ा सा इसकी फ़ोटो देख लीजिए ताकि आपको समझ में आ जाए। तो इस तरीके से कुछ दिखता है जिनका यूज़ किया जाता है आर्टिफिशियल ग्लेशियर की तरह, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आपको ये देखो यहाँ से कोनिकल शेप में दिखाई देगा, ठीक है। एक सेकेंड, ये देखिए यहाँ से इस तरीके से आपको कोनिकल शेप में दिखाई देगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Next question is Abraham Accord. तो अब्राहम अकॉर्ड रिसेंटली न्यूज़ में था, तो किससे रिलेट करता है? ऑप्शन है Israel and United Arab Emirates, second है फ्रांस एंड लेबनान, थर्ड है India and US and fourth है सीरिया एंड इसराइल। वीडियो को पॉज करिए, आंसर दीजिए, फिर इसके बारे में डिस्कस करते हैं। चलिए देख लेते हैं राइट आंसर क्या है। इसका जो राइट आंसर है ये आपका ऑप्शन ए है। इसराइल और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने भी रिसेंटली एक डिप्लोमेटिक ट्रीटी को साइन कर लिया, जिसको क्या नाम दिया गया है? इसको नाम दिया गया है अब्राहम अकॉर्ड। ये आपको याद रखना है, काफ़ी न्यूज़ में था। तो 13 अगस्त 2020 को इसराइल यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने एक पीस एग्रीमेंट, ठीक है, पीस एग्रीमेंट और जिसको अब्राहम अकॉर्ड कहा जाता है, इसको साइन कर दिया और एग्री कर दिया है अनाउंसमेंट किसके साथ? जो इसराइल और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स। कंट्री का नाम जरूर याद रखना, जो इसराइल है और जो यूएई है, इन्होंने मिलकर इसको क्या किया है, साइन किया है। और ये एक जॉइंट स्टेटमेंट है, किसके द्वारा दी गई है? व्हाइट हाउस जो यूएसए का है, वहाँ से इसको ये स्टेटमेंट मिली है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। और ये जो पैक्ट है ये मेक करेगा एमिरेट को only the third Arab country to have a normal diplomatic relation with Israel, ठीक है। याद रखना है इसराइल के साथ जो डिप्लोमेटिक रिलेशन रखने वाले केवल तीन ही कंट्री हैं, पहली आपकी इजिप्ट है, सेकंड जॉर्डन एंड थर्ड आपकी बन गई है यूएई, ठीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है इंडिया के लिए, क्योंकि हमारे काफ़ी ज़्यादा ट्रबल्स बने रहते हैं जो हमारी गल्फ़ कंट्रीज़ हैं और इसराइल के साथ, जिसके कारण यूएसए में भी काफ़ी ट्रबल रहता है। तो अगर इस तरीके के जो कोलेबोरेशन अगर चलते रहेंगे तो फ्यूचर में हेल्पफुल रहेगा दोनों के बीच हमको एक हारमोनी बनाने के लिए, ठीक है। तो याद रखना अब आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Next question is where is the Malin ice shelf is located. तो जो मिलिन आइस शेल्फ है ये कहाँ लोकेट करता है? ऑप्शन है Arctic Ocean, Pacific Ocean, Mediterranean Sea and Indian Ocean. Video को पॉज करिए, आंसर दीजिए, फिर इसके बारे में डिस्कस करते हैं। चलिए देख लेते हैं राइट आंसर क्या है। इसका जो राइट आंसर है आपका ऑप्शन ए है, मिलिन आइस शेल्फ ये आपके लोकेट करता है आर्कटिक ओशियन में, ठीक है। इसकी लोकेशन आप देखने से पहले थोड़ा सा इसके बारे में समझ लीजिए कि मिलिन आइस शेल्फ ये एक फ्रेगमेंट है किसका, फॉर्मर एल्समेयर आइस शेल्फ का, जो सेकंड लार्जेस्ट आइस शेल्फ है किसके अंदर, आर्कटिक ओशन के अंदर। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और it is the last fully intact ice shelf in the Canadian Arctic and has been reported to have a collapse losing more than 40% of it area. अब इसके ऊपर बात क्यों चल रही है कि अभी रिसेंटली इसने अपना 40% ऑफ एरिया क्या कर दिया है, लूज कर दिया, जो कैनेडियन आर्कटिक, कैनेडियन आर्कटिक में लोकेट करता है, ठीक है। इसकी आप लोकेशन देख लीजिए, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है जिस तरीके से ये अभी पिघल रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए ये, ये ग्रीनलैंड हो गया, ठीक है। ये ऊपर वाला पूरा एरिया आपका क्या है, ये देखिए यहाँ पे दिख रहा है आपको, ये हो गया आपका आर्कटिक ओशियन। और आर्कटिक ओशियन में ये ऊपर रेड कलर का जो दिया हुआ है मिलन आइस शेल्फ, ये यहाँ पे लोकेट करता है। और किस आइलैंड में, ये आपका एल्समेयर आइलैंड, ठीक है, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
Next question is what is the utility of the recently launch Swasthya portal. तो अभी जो रिसेंटली स्वास्थ्य पोर्टल को लॉन्च किया है इसका क्या उपयोग है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन है आपका track the progress of the COVID nineteen vaccine development, कि ट्रैकिंग करना जो प्रोग्रेस है कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की डेवलपमेंट के लिए, ठीक है, वैक्सीन डेवलपमेंट के लिए। और बी है आपका सेकंड ऑप्शन है provide life saving medicine at subsidise price, कि लाइफ सेविंग मेडिसिन प्रोवाइड करना एक सब्सिडाइज प्राइसेस के ऊपर। थर्ड है health and nutrition information of the tribal population of India, कि हेल्थ और जो न्यूट्रिशन इन्फॉर्मेशन है जो ट्राइबल पॉपुलेशन ऑफ इंडिया उसके लिए बनाया गया है। फोर्थ है a database of health profile of all Indians, की एक डेटाबेस हेल्थ प्रोफाइल तैयार करना पूरे इंडियंस की। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, वीडियो को पॉज करके बताइए, फिर डिस्कस करते हैं। चलो देख लेते हैं राइट आंसर क्या है। इसका जो राइट आंसर है आपका ऑप्शन सी है, मतलब एक हेल्थ और न्यूट्रिशन इन्फॉर्मेशन किसके लिए, ट्राइबल पॉपुलेशन ऑफ इंडिया, ठीक है, जो हमारे के ट्राइबल पॉपुलेशन है उनके बारे में जानकारी रखने के लिए स्वास्थ्य पोर्टल को लॉन्च किया गया। याद रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आंसर राइटिंग जब आप मेंस में करते हैं तो वहाँ पे इस तरीके के आप इनिशिएटिव को डिपिक्ट कर सकते हैं, ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा, ठीक है। तो स्वास्थ्य पोर्टल अभी रिसेंटली लॉन्च किया गया है जो हेल्थ और न्यूट्रिशन इन्फॉर्मेशन किसकी गैदर करेगा, ट्राइबल पॉपुलेशन ऑफ इंडिया की। चलिए कुछ और इसके बारे में समझ लीजिए। जो मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर ने इसने कोलेब्रेशन किया है पीरमल स्वास्थ्य के साथ, जो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस है इसने डेवलप किया tribal health and nutrition portal, जिसका नाम क्या दिया गया है, स्वास्थ्य इसका नाम दिया गया है, ठीक है। और इसके अंदर एक डैशबोर्ड डाला जाएगा, मतलब जो इसके अंदर जो डैशबोर्ड है और नॉलेज रिपोजिटरी है, पार्टनर सेगमेंट है और सिकल सेल डिसीज़ की सपोर्ट कॉर्नर, तो इन सभी चीज़ों को इसके अंदर रखा गया ताकि अच्छी खासी हेल्थ रिपोर्ट को तैयार किया जा सके। और इसके लिए 177 identified high priority tribal district को मतलब देखा जाएगा, उसको सेलेक्ट किया गया, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये आपको याद रखना है। रिसर्च और इसके साथ ही साथ रिसर्च स्टडीज़ की जाएगी, इनोवेशन और best practices on tribal communities उसके ऊपर देखा जाएगा ताकि क्यूरेटेड किया जा सके from multiple sources related to tribal health and nutrition, ताकि जो मल्टीपल रिसोर्सेज को क्या किया जा सके, इकट्ठा किया जा सके ट्राइबल की जो ट्राइबल पॉपुलेशन है उनकी हेल्थ और न्यूट्रिशन के लिए, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है और आज का लास्ट क्वेश्चन है, which of the following island are in the Andaman and Nicobar island union territory. तो जो अंडमान यूनियन अंडमान और जो निकोबार आइलैंड है, जो हमारी यूनियन टेरिटरी है, यहाँ पे कौन कौन से आपके आइलैंड लोकेट करते हैं। फर्स्ट है नेताजी सुभाष चंद्र बोस आइलैंड, सेकंड है स्वराज द्वीप, थर्ड है नॉर्थ सेंटिनल आइलैंड, ठीक है, नॉर्थ सेंटिनल आइलैंड। ऑप्शन है आपके जो राइट, आपको राइट आंसर बताना है। फर्स्ट है वन एंड टू, सेकंड है two and three and third है one and three and fourth है all of the above. Video को पॉज करिए, आंसर दीजिए, फिर इसके बारे में डिस्कस करते हैं। चलिए देख लेते हैं यहाँ पे राइट आंसर क्या है। इसका जो राइट आंसर है आपका ऑप्शन डी है, मतलब नेताजी सुभाष चंद्र बोस, स्वराज द्वीप और नॉर्थ सेंटिनल आइलैंड, ये तीनों के तीनों अंडमान निकोबार आइलैंड में यहाँ पे लोकेट करते हैं, ठीक है। तो ये हो गए आज के ten important current affair. I hope आपको समझ में आ गया होगा अच्छे तरीके से। थोड़ा सा इसकी लोकेशन समझ लीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाती है, ठीक है। तो जो इसकी लोकेशन है ये देखिए, यहाँ पे स्वराज द्वीप है, ठीक है, यहाँ पे शाहबार द्वीप है और यहाँ पे लोकेट करता है नेताजी सुभाष चंद्र बोस। यहाँ पे आपका पोर्ट ब्लेयर हो गया, ठीक है, ये लिटिल अंडमान हो गया, सारी यहाँ पे दी गई सारी इन्फॉर्मेशन, ठीक है। इसको कार निकोबार कहा जाता है, ये ग्रेट निकोबार है। तो ये इस तरीके के आइलैंड भी न्यूज़ में रहते हैं जो पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आपको नॉर्थ से साउथ में लगाने के लिए आ सकते हैं, कौन कौन से आइलैंड नॉर्थ से साउथ आते हैं। सबसे पहले लिटिल अंडमान आता है, फिर कार निकोबार आता है, फिर ग्रेट निकोबार आता है, ठीक है। तो ये भी याद रखना है, ठीक है। तो I hope आपको अच्छे तरीके से सारे Current Affairs आज की समझ में आ गए होंगे, और कोई भी अगर डिफिकल्टीज़ आपको लगती हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दीजिएगा। चलिए ठीक है, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और जितना हो सके उतना शेयर करिए ताकि हर किसी को इसका बेनिफिट मिल सके। Okay, thank you for watching, have a good day.